Hello friends, welcome back to my channel. तो फाइनली गुड न्यूज़ आ चुकी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों, करीब करीब लाखों छात्रों को जिस वैकेंसी का इंतजार था, यानी कि SSC MTS 2020 और 21 की जो वैकेंसी है वो आज आउट हो चुकी है, उसका नोटिफिकेशन आज आ चुका है। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में इस वैकेंसी रिलेटेड पूरी डिटेल्स को कवर करने वाले हैं कि इसमें वैकेंसी कितनी आई है और कौन-कौन लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं, किस एज के लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारियाँ आप लोग को इस वीडियो में आज मिलने वाली है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे। दोस्तों अगर मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाऊं कि इसका जो नोटिफिकेशन है इसमें आप ऑनलाइन अप्लाई कब से कब तक कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ जो आपका Apply Online का लिंक है वो आज ही से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि 5 फरवरी से, जो कि आप 21 मार्च तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। करीब करीब डेढ़ महीने का समय है आप लोगों को इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। तो इस बीच में आप इसका फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म आप ऑनलाइन ही अप्लाई करेंगे, ऑनलाइन आप लोग आराम से इसे कर सकते हैं। अगर हम लोग बात करें कि इसका जो एग्जामिनेशन होगा वो कब होगा, तो इसमें जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इसमें दो एग्ज़ाम होते हैं। पहला होता है ऑनलाइन ऑब्जेक्टिव टेस्ट, दूसरा होता है डिस्क्रिप्टिव, जो कि क्वालिफाइंग नेचर का होता है। वो सारी चीज़ें मैं आगे भी अभी आप लोग को दिखाने वाला हूं। तो देखिए जो आपका फर्स्ट फेज यानी कि सी बी टी वन एग्ज़ाम होगा वो आपका होगा 1 जुलाई से लेकर 20 जुलाई तक इसी साल। और उसके बाद जो आपका टायर 2 का एग्जामिनेशन होगा डिस्क्रिप्टिव पेपर, वो आपका होगा 21 नवंबर को। तो ये आप लोग यहाँ से ध्यान रखिए। दोस्तों अब बात करें अगर इसकी Age Limit के बारे में, तो देखिए यहाँ पर जो Age Limit है वो वेरियस डिपार्टमेंट के लिए थोड़ी सी अलग अलग है। जैसे कि मेन जो इसमें Age Limit होती है वो रहती है 18 से 25 साल, और कुछ ऐसे डिपार्टमेंट हैं जो कि 18 से 27 साल की भी Age Limit रखते हैं। तो इसीलिए आप अगर इस Age Limit के बीच में आते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और आपका कब से कब तक जन्म होना चाहिए वो भी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, तो ये आप लोग देख सकते हैं। अब बात कर ले एज रिलैक्सेशन के बारे में, तो देखिए एससी और एसटी को यहाँ पर 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी को 3 साल का मिलेगा। और ये ऑल इंडिया की जो जॉब है, तो आप लोग किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगी जाती है, तो पहले तो बता दूं वो 1 जनवरी 2021 तक कंप्लीट होनी चाहिए। और इसमें जो क्वालिफिकेशन मांगी जाती है वो कुछ ज़्यादा नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ 10वीं पास आपका होना चाहिए, यानी कि आप मैट्रिक्स पास हैं तो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और 10th level का ही इसमें एग्ज़ाम भी यहाँ पर देखने को आप लोगों को मिलता है, तो इसलिए आप लोग इसे अप्लाई ज़रूर करिएगा। उसके बाद मैं आप लोग को दिखाऊँ कि इसकी Official Website जो है वो ये है, यहाँ पर से जाकर आप लोग इसके बारे में कुछ ज़्यादा जानकारियाँ या फिर आप इसका फॉर्म वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म भरने का कुछ जो क्राइटेरिया यहाँ पर दिया हुआ है कि फ़ोटो 20 से 50 के बी के बीच होनी चाहिए, कैसी चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है, वो सब आप लोग पढ़िएगा। और इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस होती है वो होती है 100 रुपये, जो कि जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी के लिए होती है। अगर हम बात करें वुमेन कैंडिडेट, चाहे वो वुमेन कैंडिडेट किसी भी कास्ट से बिलोंग करती हैं, और साथ साथ एससी और एसटी कैंडिडेट और जो भी पीडब्ल्यूडी या फिर एक्स सर्विसमैन है, उनके लिए यहाँ पर कोई भी फीस नहीं रखी जाती है। तो इसका भी आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है फ़ी आप लोग ऑनलाइन ही पेड कर सकते हैं, तो ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो लगभग हर स्टेट के जो वहाँ की मेन सिटीज़ हैं जहाँ पर कंप्यूटर्स की व्यवस्था होती है वो सभी जगह पर यहाँ है। तो ये आप लोग रीजन वाइज देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ इसका एग्ज़ाम सेंटर दिया हुआ है। उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं तो कि तो हम देखते हैं कि इसका जो एग्जामिनेशन का प्रोसेस होता है वो किस प्रकार होता है। तो देखिए यहाँ पर जो आपका फर्स्ट फेज़ का एग्ज़ाम होगा यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो पेपर वन आपका होगा उसमें यहाँ पर चार सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे, जिसमें आपका आएगा इंग्लिश आएगा, जनरल रीजनिंग आएगी आपकी, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड यानी कि मैथ आएगा और जनरल अवेयरनेस आएगी आपकी। 25-25 क्वेश्चन चारों में होंगे, 25-25 मार्क्स के, यानी 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के। यहाँ पर आपको टोटल डेढ़ घंटे का टाइम मिलता है और साथ में हर क्वेश्चन एक मार्क का होता है और अगर आप कोई क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपकी 0.25 की यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी रहती है। तो इस बात का भी आप लोग अच्छे से ध्यान रखिएगा और अपनी तैयारी बहुत ही अच्छे से करिएगा। दोस्तों जब आप पहला पेपर क्वालिफाई कर जाते हैं तब आपको डिस्क्रिप्टिव देना पड़ता है। डिस्क्रिप्टिव में आपको एसे या फिर लेटर आपको देखने को मिलता है, जो कि आप लोग जो आठवें शेड्यूल में जितनी भी भाषाएं हैं तो उन भाषाओं में आपको ये देखने को मिलता है। आप इंग्लिश लैंग्वेज में भी इसे लिख सकते हैं या फिर आप हिंदी लैंग्वेज, मराठी लैंग्वेज, मतलब एट शेड्यूल के अंदर जितनी भी लैंग्वेजेस आती हैं तो उन सभी लैंग्वेजेस में आप लोग इसके जो एग्ज़ाम है उसको आप लोग लिख सकते हैं। और ये टोटल 50 मार्क्स का होता है जिस और 30 मिनट का आपको टाइम मिलता है। ये सिर्फ क्वालिफाइंग है। क्वालिफाइंग का मतलब करीब आप 17 नंबर या 17 नंबर से ज़्यादा ला देते हैं तो आप इसमें क्वालिफाई हो जाते हैं, क्योंकि इसका नंबर जो है वो फाइनल मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ता है, जुड़ता सिर्फ सी बी टी वन का ही मार्क्स है। ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर के लिए यहाँ लिया जाता है। उसके बाद जब आप लोग इसे भी क्वालिफाई कर जाएंगे देन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एक छोटा मेडिकल टेस्ट होगा, उसके बाद आपको यहाँ पर ज्वाइनिंग मिल जाती है। अगर हम लोग इसके सिलेबस के बारे में बात करें तो देखिए सिलेबस जो है वो टॉपिक वाइज यहाँ पर दिया हुआ है। इंग्लिश के लिए यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये रीजनिंग के लिए है, ये मैथ के लिए है और उसके बाद ये है जनरल अवेयरनेस के लिए। तो टॉपिक वाइज भी आप लोग यहाँ से देख सकते हैं और अपनी तैयारी को अच्छे से कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं फाइनली इसकी वैकेंसी के बारे में। तो हर साल इसमें करीब करीब 9 से दस हज़ार के करीब यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिलती है। तो इस साल भी ये वैकेंसी इसी के बीच रहने वाली है, जो कि टेंटेटिव वैकेंसी जो है वो इनकी वेबसाइट पर आपको देखने को मिलेगी। वैसे जो मैंने वैकेंसी देखी हुई है तो वो करीब करीब 9000 प्लस यहाँ पर वैकेंसी आई हुई है। तो ये वैकेंसी आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी है। और कभी-कभी क्या होता है कि इसमें कुछ इजाफा भी होता है, जैसे पिछली बार की जो वैकेंसी थी वो करीब सात हज़ार नौ सौ इक्यानवे पोस्ट पर थी, जो कि करीब करीब वो 2000 के करीब उसमें वैकेंसी जो है बढ़ी थी। तो इसी प्रकार आप यहाँ भी हो सकता है कि कुछ वैकेंसियाँ यहाँ पर इस बार भी बढ़ जाएं। लेकिन फाइनली अभी के अनुसार अगर बात करें तो अभी इसमें 9000 वैकेंसियाँ लगभग आई हुई हैं। तो आप लोग इसके लिए अप्लाई ज़रूर करिएगा। केवल 10th पास यहाँ पर मांगा गया है, तो आप लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 25 की एज लिमिट है, 100 रुपये की फ़ीस है, तो आप लोग इसे अप्लाई ज़रूर करिएगा। और किस किस लैंग्वेज में डिस्क्रिप्टिव में आप लोग पेपर दे सकते हो, नीचे लास्ट में नोटिफिकेशन में अगर आप जाएंगे इसके तो वहाँ पर सारी भाषाएँ जो है वहाँ पर लिखी हुई हैं। तो नोटिफिकेशन आप लोग ज़रूर पढ़िएगा कि फॉर्म भरने के लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए, आपके डॉक्यूमेंट वगैरह, तो उन सभी को अच्छे से आप लोग भरिएगा, कोई भी गलती मत करिएगा। तो दोस्तों इस वैकेंसी रिलेटेड जितनी ज़रूरी जानकारियाँ थी वो सभी मैंने आप लोग को बता दी हैं। अगर अभी भी कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछेगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर भी कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट वैकेंसी की अपडेट लेकर। तब तक के लिए thank you so much.